कि विझा जो लो आज हम इस पेसर ट्रम्स देखते हैं इस पेसर ट्रम्स जो को ये देखना है कि चारगाफ रूल क्या कहता है तो यहां पर जैसे आप देख रहे हैं कि यह जो प्वाइंट हमारा बता रहा है यह और चारगाफ रूल के बारे मिता रहा है कि चारगाफ रूल क्यों इंपॉर्टेंट से इस बता आर रहे दी चैनल पेशली इसके ने नमरकल कैसे आता है और यह कaimerार सकते हैं इसके बारे में हमको आज इस क्लास में रेखना है तो क्लास से स्टार्ट करने के पहले हम आपको बता दे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इनको सब्सक्राइब करके जाएं क्योंकि ऐसे हैं इस पेशल्स वीडियो आपको प्रोवाइड कराता रहूंगा और वीडियो को इसको सही तरीके से पब्लिस कौन किया या फिर सही तरीके से प्रपोश कौन किया या इसको डिस्कवर करने वाले साइंटिक्स का क्या नाम है तो यहां पर इर्वेंड की बात कर रहा है कि इसको पब्लिस किये और उन्होंने बताया कि जो मेरा यह नियम है यह पूरा रूल मैंने लिख है कि यह पूरा मेरा dna,mall the overarching starts between double halic है उसके बारे में कि कहता है सब्सक्राइब करें दूसरे हिलिक्स के बीच के जो पेयर होते हैं वह तेन पेयर नाइट्रोजनी बेसे सोते हैं ठीक उसके साथ हम बात करें इसकी डायमेटर की कि डायमेटर कितना होगा 20 दोरी की डिची एक ले नोगी 34 नाइट यहां पे रहें उसके बाद एक जो das है दूसरें के बीच का pom रिच महां अग्णेश्ट्राम होगा इसके बारे में थोछ वह वात करनें फिर आगे चलते हूं यहां पर हम थ्री डैस की बात कर लें पैरे फाइब डैस की तो यहां पर आप देख रहा है कि यहां पर आप देख रहे हैं कि यह सुगर होता है यह मुंडी जास्ट नीचे होगी और यह उपर होगा मतला हम क्या कर लें इसके लिए यह बता सकते हैं कि यह पुरा रूल होगा वह इदम सिंपल सा बताएगा कि ऐसे कुछ हमारे क्या होंगे ऐसे हम नंबरिंग करेंगे इधर से यह है हमारा सुगर पेंटो सुगर वन हो गया यह टू हो यह जह थ्री हो गया यह फौर इसके सहनल होगा हमारा यह ग्रूप और इसके साथ लगा होगा उपर फास्तफिट उर्मणल मलत यहां से इसको फास्त से क्या च ten गला यह एक पर इंप हम स芬सा जिहां पर हमारा जुड़ेगा ठीक और यहां पे जो वही ट्रम्स है यहां पे ओएच जुड़ेगा क्योंकि यह वह जो ट्रम्स है यहां पे ओएच से है ठीक उसके साथ सत और यह वाला ट्रम्स आ जाएगा इधर पल्टी करके तो क्या हो जाएगा यह ज़स्ट अपोजिट दिखाएगा इस प्रिल्च के साथ आइसे अमभांसे ट्री और फॉर इसे हसाथ लगा है यह आपका सिगर कि यह लगजाएगा इसके साथ तो यह ढाए गे यह हुजाएगा हमारा पी क की यह हो जाए हाइडोजन बंड के साथ और जो गुवानीं साइटोसीन है वो त्रिपल हाइडोजन के साथ जुड़े हैं और इनके बीच की गैप होगी वह 3.4 एंगेस्ट्रम होगी टिक उसके सीरिज में ऐसे जुड़ते रहेंगे अब आगे बात कर लें जो तुटि फॉर एंगेस्ट्र होंगे हमारे नाइटरोजनी तो इसके बारे में इनका किया तालूक whats और इनके बारे मकारे हम देख ले कि हमारे चारगाफ रूल है यह इस रूल को फालू करता है इसरीरू को फालू करता है यह कहता है क्रिंस एसकर आज़ाइन दिया दिखारा पूरिण के जो बएससें वह सा इडिने और गुगानिन आज उसके साथ दो पिरमीडीन आज ङुपके साइटोसिन और थाइमीन जो है इनके बारे में हम जानते है यह तो होगे प्रिमीन और प्यूरीण के बेसस जी देखो क्या इसके जो बांड से यहाँ पर देख रहे हैं कि यह एडिनेन थाइमन के साथ जुड़ा है एकी और डबल हाइडोजन के बांड तो यहां से कोश्टन्स निकल के आते हैं मैं इसलिए इसको लगाया हूँ कि यह कोश्टन निकल के आता है कहता क्या है? इन्पोर्टेंट्स हैं ध्यान दीजेगा यह multiple choice question के लिए बड़ा important रहा है ठीक यह multiple choice question में यह बोलता है कि जो हमारा एडिनिन है या फिर हम जब DNA के double helix को denaturation कराते हैं DNA के double helix को denaturation कराते हैं तो सबसे पहला bond hydrogen का किस nitrogen basis के पास से टूटा या break होता है तो हमारा रहेगा यह वाला points उपर वाला अब इसको ध्यान रखिएगा यह वाला डिब्बा ठीक क्यों टूटता है students यहां पे बात करें तो एक hydrogen bond के पास लगभग 42 किलो कैलोरी एनर्जी से कम होती है यहां पे दो लोग हैं तो मालो 44 42 42 आफका 84 हो जाएगा इतने एनर्जी हुआ लेकिन इसके पास जो है इसके पास तीन लोग हैं मतलब यहां पे हम यह देखेंगे कि सिंपा सा बोल रहा है कि जो आफका 42 42 मिलेगा फिर 42 मिलेगा ठीक तो 42 यह 126 हो जाएगा तो 162 किलो कैलोरी उद्जा चाहिए एनर्जी चाहिए और यहां पर केवाल हमको 84 किलोरी उद्जा चाहिए था एनर्जी चाहिए था लेकिन यहां पर 126 चाहिए तो दूनों में सबसे पहले यह inse Abion calm receptive चाहिए यह पौंटी ठीक चाहिए यह पॉइंट पहुत ही इनस्पोन नहीं अधियां रखियेंगा अधिनिन के साथ जो तायमीन होता है वह डाव़ हाइडोजन साथ मेरे देखते हैं तक Pea रावते हैं जान न सब्य तरिडशन बन के सायप मेरा रूरा रहा है उसकी सासाहत Long double helical structures of DNA कि DNA का double helix, helical structures उन पर वो चारगाफ rules फालो करता है या फिर उसी के अधार पे बनाया गया है यह बताता है कि संख्या होगी वह गोवाण इनके संख्या के बराबर होगी और जो गोवाण इनके संख्या होगी वह साइटोस इनके बराबर होगी ठीक कुल मिलाके इनके numbering counting की बात करेंगे तो ये counting pull देते हैं इसकोल टू दे के देंगे 100% कितना देंगे 100% मतलब इन चारों का जो number होगा मिलाके 100% हो जाएंगे इनका दोनों का number एक साथ होगा और इन दोनों का number एक साथ होगा मतलब हम यह कह सकते हैं कि किसी भी DNA के हैलक्स में जो BDNA Watson Crick के फालो करते हैं उनके साथ ठीक उनमें जितने number आफ एडिनिन होंगे उतने ही number आफ क्या होंगे आपके थाइमिन होंगे और जितने number आफ गुआनिन होंगे उतने number साइटो सीन होंगे यह देखो percentage इसे से निकल क्या आता है percentage इस पर आता है मेरा numerical हम numerical के बारे हम देखेंगे जहां पर इसके बारे हम बोल रहा है कि जो एडिनिन का percentage होगा वो थाइमिन का भी percentage होगा just equal होंगे इनका 5% है तो इनका भी 5% टिक इनका भी 5% तो इनका भी 5% अब क्या जानते हैं हम जानते हैं कि 100% होते हैं तो minus 10 कर दो इन में से sorry minus 10 कर दो तो जो अगा 90 90 हो गया इन दोनों के लिए तो आप गुवा नहीं निकालना है तो आपान टू कर लो होगा 45 मतलब इस से लिक्स में इसका 45 होगा ठीक 42 होगा ठीक इनके बारे में देखेंगे लेकिन इससे पहले नहीं हम इधार अभी नुमेर्कल नहीं साल्व करते हैं देखो अब इनके बारे में हो गया परशंटेज नेगल गया तो अब यह प्यूरिन पिरामीडिन हो गया कुछ ज्यादा इस्पेसल नहीं आप ध्या थाइमिन के बराबर होते हैं और जो गुवानी नंबर होते हैं वो साइटोसीन के बराबर होते हैं ठीक तो यह रहा ट्रम्स के साथ कुछ नोट तो कुछ टॉपिक छूट गया है उस टॉपिक को हम नोट डलके कवर कर लेंगे और नोट में क्या लिखेंगे स्टुडेंट जहां पर जिसे अभी हमने पढ़ा था कि जो A होगा वो T के बराबर होगा और जो G होगा वो C के बराबर होगा इन दोनों का नंबर बराबर होगा तो इनका जो ratio होता है वो 1 होता था इनके बारे में देखा था मैंने तो इसे के साथ हम यूकरिटिक्स ही बात कर लें और प्रोकरिटिक्स ही तो हम बात करेंगे पहले यूकरिटिक्स की यूकरिटिक्स और प्रोकरिटिक्स में क्या कहते हैं तो यूकरिटिक्स में हमको यह देखना है कि जो हमारा यूकरिटिक्स हैं यूकरिटिक्स में जो numbers होते हैं किसके चारग PR के बारे में पूछता है इनकाfrede कैसा होगा इनके बारे देखना है तो ज Stress कैसे हैं कैसे है कि ise IT इनमें को यह देखना है इसके साथ जो हमारा प्रोकरोट vib और इंत कुछ अलग होते हैं क्या होंगे पहले वाले मों दिखाएंगे कि उनका जो ratio होते हैं वो 1 से कहीं न कहीं कम होते हैं उसके बाल में बताएगा कि उनका ratio जो prokratics के label में है वो eukaratic के पेश्चा कम है ठीक ये दिखाता है उसके साथ साथ हमको ये और special terms मिलता है जिसको हम और कुछ पढ़ना चाहिए हमको ठीक उनमें ये देखते हैं कि एक सिंपास एक word देता है word के साथ हमको इंडिकेट करना पड़ता है कि ये point जो हमारा eukaratic और prokratics है वो दोनों में different क्या है और इसका special BR या base ratio क्या होगा तो हम बात करने इसके ratios की तो ratios हमको मिल चुके है ठीक ratio में क्या है सिंपासा यहां पर पहले बात करेगा prokratics की जो prokratics का ratio है वो क्या दिखा रहा है वो दिखाता है कि इनकी जो number सुनगे हम इनको मिटाई लें यहां से थोड़ा सा जो यूकरेटिक्स के नंबर होंगे वो कुछ ऐसे होंगे एक से उसके बाद यह जो होंगे वो कुछ ऐसे होंगे जहां से आप number को indicate कर सकते हैं उसके साथ आप चले हम numerical पे जो मेरा फर्स्ट नुमेरकल है वो क्या कह रहा है हम बात करें फर्स्ट नुमेरकल की तो नुमेरक मतला हमको ओस रेशंवे एक ऐस डीननने का है चिल डिया गया है , इस में यह बोल रहा है कि जो जो गुमानीन प्रोजेंट थे dauve को आपका कितना है मताब 14% है 40% हमको गुगानीन मिल गया इस DNA में उसके साथ साथ दूसरा क्या बोल रहा है कि हमको निकालना है A T और C का मान निकालना है तो हम इसको ऐसे कर सकते हैं यहां से किसके साथ क्या है इसका मान पूछ रहा है इसकी क्या होगी उसके साथ T की वैल्यू क्या होगी और और C की वैल्यू क्या होगी तो यह तीन वैल्यू पूछ रहा है एक वैल्यू मेरे को दिया है तो यहां पर हमको यह जानते हैं कि यह जो वैल्यू दिया है इसको हम यहां पर स्वाल कर लें तो स्वाल करने के साथ साथ हमको क क्या है आएगा कि जो मारा g है plus a है plus आपका t होगा plus c होगा इनकी जो value होती है वह 100 % हो जोती है 100 % होगी उसके साथ मेरा यहां का value दिया है आपका up कर लें यहां से यहां का value दिया है 14 और इसकी वेल्य पूछ रहा है इसकी वेल्य हमको मिला नहीं इसकी वेल्य मिला नहीं इसकी वेल्य मिला नहीं यह बराबर हंडेड हो गया equal to 100 हो गया ठीक उसके साथ साथ हम यह जानते थे मेरा रूल क्या कहता था मेरा रूल यह कहता था हम इसी जगर लगा दें कि यह रूल कहता था कि से साथ यह dippah हमको पहले से मिल चुका है इस डिबबं में इसको लिया कर रख देना है यहां पर जी इतना दिख रहा है कि चौदह हो गया ठीक उसके साथ है तो सी का भी मान कितना होगा चौदह होगा क्योंकि इसके सिकेंड इस्टेप में कि यह जो G है प्लस यह कितना इसका दिया है जी यह बोल रहा है इतना बोल दिया उसके बाद जो A है अभी तो निकालना ही है उसके साथ तो T का मान दिया है वो भी क्या कर रहा है पता नहीं चला है अभी तो हम T भी यहां कर लें उसके साथ जो हमारा C ह सी की वेल्यू पता चल गई क्योंकि यह क्या है एक दूसरे के बराबर है ठीक तो इतना इसका मिल गया अब यह हो गया अपका 100% ठीक 100% तो यह हम यहां से इसको अभी इसको क्या कर लें कामन कर लें और इन दोनों को पास में ला लें तो हमको पास में यह मिलेगा कि यह जो ए और और सी थे यह मिला के कितना बना रहे थे इतना पॉसंटेज ठीक अब उसके साथ जो हमारा यह और यह निकालना है हम यह दिखा दें कि इस टेप नंबर यहां प्याप कर लें इस टेप नंबर जो थार्ड है उसमें यह पता चल रहा है हमको कि अब 100 माइनस हम कर लेते हैं हम यह कर लें कि हमारा यह परसंटेज के साथ टी है और माइनस कर लें किसके साथ jos ट् 데 abd Grande में लिखी लेते हैं अराम रहेगा यह कितना मिल गया है इसमें हमको मिल गया है । ये कौन Whoa मिले है इसमें इसमें प्निले हैं जी और कि 6 यह वेलु सुरिय क्या हो गया अब इदर करलो बराबर आपके ही हो गए 100% ठीक तो यह इसमें सब घटा लेते हैं ठीक क्या करें अब घटा लेते हैं तो घटाने के बाद बाद हमको क्या मिलेगा यहां मिलता है इन दोनों का कंबाइन वैलू जो होगा वह हंडेड माइनस हम 28 करते हैं तो यहां से मिलता है सिंपा सा यह यह वैलू होगी किसकी होगी ए प्लस ठीक होगी तो यहां पर हमको इधी ए के बराबर दोनों का है एक का निकालेंगे तो हम अपन इसको टी कर लें यह सिंपासा एक एंसर यहां पे और एक एंसर पहले यहां से निकल गया था ठीक तो हम इनमें अब लाके रख देते हैं सबका मान ठीक क्या सबके मान में इसका मान तो हमको मिल गया यहां पे और 26 परसंटेज उसके साथ साथ यहां का जो मान था यह भी मिल गया 36 परसंटेज 36 यहां पे 40 परसंटेज और यहां पे भी 40 परसंटेज सबको आप एडिशनल जोड देते हों तो यह आपके हंडेट परसंट यहन्ने के पार्टिकस को कभर कर लेगा ठीक तो ऐसे कुछ नुमर करेंगे मेरा सिकेंड नुमर